सो हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग ठीक होंगे। तो दोस्तों आज हम लोग करने वाले हैं राजधानी से संबंधित सवाल, और ये सवाल आपके एग्जाम्स के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो जितने भी सवाल है आप लोग अच्छे से कर लीजिएगा, क्योंकि राजधानी से एक नंबर का सवाल आपके एग्जाम में आता है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। लेकिन शुरू करने से पहले आपको बताना चाहूँगा कि दोस्तों आज आप लोग का लाइव टेस्ट है, सभी लोग को मालूम होगा किस चैनल पर, Ashishtutorial 2.0 पर, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, आप जाके यहाँ से चेकआउट कर लीजिएगा। और लगभग लगभग 8 बजे के अप्रॉक्स में आप लोग का लाइव क्लास शुरू हो जाएगा उस चैनल पर, ठीक है। तो जितने भी एम आर के कैंडिडेट होंगे, डबल ए के होंगे, एस एस आर के होंगे, तो जाके आप लोग लाइव का आनंद जरूर उठाइएगा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का अपना टॉपिक को। तो देखिए आपके स्क्रीन पे पहला सवाल है, असम की राजधानी है। तो आपके सामने चार ऑप्शन हैं। ऑप्शन ए में है ईटानगर, बी में है दिसपुर, सी में है अगरतला और डी में है आइजोल। तो फर्स्ट का हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि हो जाएगा दिसपुर, ठीक है। असम की जो राजधानी है दिसपुर है। और इसमें लगभग लगभग हम लोग 29 सवाल करेंगे। जितने भी सवाल है ना, सारा का सारा एग्जाम में मतलब कि रिपीटेड है, ठीक है। चलिए उसके बाद देख लीजिए 2 नंबर सवाल में छत्तीसगढ़ की राजधानी क्या है। आपके सामने चार ऑप्शन हैं। ऑप्शन ए में है रायपुर, बी में है रांची, सी में देहरादून और डी में हैदराबाद। तो 2 का हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि हो जाएगा रायपुर, ठीक है। छत्तीसगढ़ की राजधानी जो है रायपुर है। चलिए उसके बाद देख लीजिए थर्ड नंबर सवाल में झारखंड की राजधानी। आपके सामने चार ऑप्शन, कौरेटी, दमन, पोर्ट ब्लेयर और डी में है, डी में है रांची। तो थर्ड का हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि हो जाएगा रांची, क्योंकि झारखंड की जो राजधानी है रांची है, ठीक है। चलिए अगला सवाल है हम लोग का 4 में आंध्र प्रदेश की राजधानी है। आपके सामने चार ऑप्शन हैं, हैदराबाद, पटना, चंडीगढ़, श्रीनगर और जम्मू। तो 4 का हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि हो जाएगा हैदराबाद। आंध्र प्रदेश की राजधानी जो है हैदराबाद है, ठीक है। चलिए अगला सवाल है 5 में, ये भी इंपॉर्टेंट सवाल है। देखिए इंपॉर्टेंट तो सारे के सारे, इसमें एक भी सवाल मतलब कट करने लायक नहीं है। ऑप्शन ए में भोपाल, बी में भुवनेश्वर, जयनगर, मुंबई। 5 का हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि हो जाएगा मुंबई। महाराष्ट्र की राजधानी मुंबई है। चलिए अगला सवाल है 6 में बिहार की राजधानी। तो इसका तो राइट आंसर सब लोग को मालूम होगा। 6 का हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि हो जाएगा पटना। बिहार की राजधानी जो है पटना है। चलिए अगला सवाल है 7 में जम्मू और कश्मीर की राजधानी। श्रीनगर और जम्मू, तिरुवनंतपुरम, भुवनेश्वर, गंगटोक। करेक्ट आंसर हो जाएगा 7 का ऑप्शन ए, यानी कि हो जाएगा श्रीनगर और जम्मू। जम्मू और कश्मीर की राजधानी जो है श्रीनगर और जम्मू है। चलिए अगला सवाल है एट में, हरियाणा की राजधानी। तो आपके सामने चार option, Panaji, Chandigarh, Lucknow, Jaipur. Correct answer हो जाएगा एट का ऑप्शन बी, यानी कि हो जाएगा चंडीगढ़। ठीक है, याद रखिएगा हरियाणा की राजधानी कहाँ पे है भैया? एट का हो जाएगा ऑप्शन बी चंडीगढ़। चलिए अगला सवाल है नाइन में, मणिपुर की राजधानी इम्फाल, दिसपुर, ईटानगर, इनमें से कोई नहीं। नाइन का हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि हो जाएगा इम्फाल। मणिपुर की राजधानी जो है इम्फाल है। और देखिए एक याद करने का एक तरीका देखिएगा, इनसे मैं मतलब बहुत जल्दी ट्रिक लाने वाला हूँ, क्योंकि मैंने सोचा था मतलब कर नहीं पाया क्योंकि थोड़ा सा अभी सेटिंग नहीं हुआ था अच्छे से, तो हो सकता है तो जब एग्ज़ाम नज़दीक हो जाएगा ना आपका, तो उस टाइम हम ट्रिकली याद करवा देंगे आपको बिल्कुल। ठीक है, चलिए अगला सवाल है टेन में, नागालैंड की राजधानी कहाँ है भैया? रायपुर, कोहिमा, हैदराबाद, इनमें से कोई नहीं। टेन का हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि हो जाएगा कोहिमा। नागालैंड की राजधानी है कोहिमा, याद रखिएगा। चलिए अगला सवाल है इलेवन में, मेघालय की राजधानी पोर्ट ब्लेयर, देहरादून, शिलांग, शिलांग, इनमें से कोई नहीं। करेक्ट आंसर इलेवन का ऑप्शन सी, यानी कि हो जाएगा शिलांग। ठीक है, मेघालय की राजधानी है शिलांग। अगला सवाल है हम लोग का ट्वेल्व में, उत्तराखंड की राजधानी देहरादून, हैदराबाद, दमन, ईटानगर। करेक्ट आंसर हो जाएगा ट्वेल्व का ऑप्शन ए, यानी कि हो जाएगा देहरादून। हम लोग देहरादून से रिलेटेड नहीं ना किया अभी, एक मिनट थोड़ा सा, देहरादून, देहरा, हाँ झारखंड वाला किया था ना, सॉरी सॉरी, देहरादून कहाँ गया भाई? हम लोग कितना नंबर कर रहे थे? उत्तराखंड की राजधानी हम लोग कर ही लिए, त्रिपुरा की, तेलंगाना कहाँ गया भाई? ओ सॉरी सॉरी दोस्तों, टाइम वेस्ट हो रहा है यार, सॉरी। हरियाणा की राजधानी हम लोग ने कर, कर लिए थे, एट का हो जाएगा ऑप्शन बी, फिर से फटाफट देख लीजिए। और नाइन का हो जाएगा ऑप्शन नंबर, मैंने भूल गया सॉरी यार, तो नाइन का ऑप्शन ए हो जाएगा इम्फाल। ठीक है, मणिपुर की राजधानी। नागालैंड की बात की जाए टेन का हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि कोहिमा हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, मेघालय की बात की जाए, मेघालय की राजधानी हो जाएगा, मेघालय की राजधानी हो जाएगा ऑप्शन मेघालय का, तो इलेवन का हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि शिलांग हो जाएगा। और ट्वेल्व नंबर उत्तराखंड की राजधानी भैया देहरादून, हैदराबाद, दमन, ईटानगर। करेक्ट आंसर ट्वेल्व का ऑप्शन ए, यानी कि हो जाएगा देहरादून। ठीक है, चलिए मैंने भूल गया था, कोई बात नहीं, आगे देखिए। त्रिपुरा की राजधानी है भैया शिलांग, अगरतला, रायपुर, इनमें से कोई नहीं। करेक्ट आंसर हो जाएगा थर्टीन का ऑप्शन बी, यानी कि हो जाएगा अगरतला। ठीक है, क्या आप लोग गुस्सा नहीं होना, प्लीज़ कमेंट करके जरूर बताइएगा, क्योंकि मैं भाई बहुत ज़्यादा सोचने लगता हूँ ना। चलिए अगला सवाल देखती है, देखते हैं, तेलंगाना की राजधानी है रोहतक, बी में है हैदराबाद, सी में लखनऊ और डी में इनमें से कोई नहीं। करेक्ट आंसर हो जाएगा फोर्टीन का ऑप्शन बी, यानी कि हो जाएगा क्या, हैदराबाद, ठीक है, ऑप्शन बी टिक कर दीजिए। उसके बाद देखिए फिफ्टीन नंबर सवाल है, अंडमान एवं निकोबार की राजधानी है पोर्ट ब्लेयर, सिलवासा, कवरेटी, इनमें से कोई नहीं। फिफ्टीन का हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि हो जाएगा पोर्ट ब्लेयर, ठीक है, अंडमान एवं निकोबार की राजधानी है पोर्ट ब्लेयर, याद रखिएगा। चलिए अगला सवाल है, दमन और दीव की राजधानी है। करेक्ट आंसर जाएगा सिक्सटीन का ऑप्शन सी, यानी कि हो जाएगा दमन, ठीक है। चलिए अगला सवाल है हम लोग का सेवनटीन में, लक्षद्वीप की राजधानी है कवरेटी, कोहिमा, नागालैंड, उत्तराखंड। करेक्ट आंसर हो जाएगा सेवनटीन का ऑप्शन ए, यानी कि हो जाएगा कवरेटी, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए अगला सवाल है एटीन में, गोवा की राजधानी है पणजी, गोवापुरी, गोमंत, गुपका, गुपका पाटन। करेक्ट आंसर हो जाएगा एटीन का ऑप्शन ए, यानी कि हो जाएगा पणजी, ठीक है। चलिए अगला सवाल है नाइनटीन में, गुजरात की राजधानी। तो गुजरात की जो राजधानी है नाइनटीन का हो जाएगा ऑप्शन सी गांधीनगर, ठीक है। चलिए अगला सवाल है ट्वेंटी में, हिमाचल प्रदेश की राजधानी बिलासपुर, सोलन, हमीरपुर, ठीक है, हमीरपुर, शिमला, शिमला। करेक्ट आंसर हो जाएगा ट्वेंटी का ऑप्शन डी, यानी कि हो जाएगा शिमला, ठीक है, याद रखिएगा हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला है। चलिए कर्नाटक की बात की जाए, आपके सामने चार ऑप्शन भी है, कमेंट कीजिए तो फटाफट। ट्वेंटी वन का हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि हो जाएगा बेंगलुरु, ठीक है, कर्नाटक की जो राजधानी है बेंगलुरु है, याद रखिएगा। चलिए अगला सवाल है ट्वेंटी टू में केरल की राजधानी, केरल की राजधानी क्या है? आपके सामने चार ऑप्शन भी है, करेक्ट आंसर हो जाएगा ट्वेंटी टू का ऑप्शन नंबर सी, यानी कि हो जाएगा तिरुवनंतपुरम, याद रखिएगा केरल की राजधानी। चलिए ट्वेंटी टू का ऑप्शन सी। अगला सवाल है ट्वेंटी थ्री में मध्य प्रदेश की राजधानी है भोपाल, राजगढ़, छतरपुर, इंदौर। करेक्ट आंसर हो जाएगा ट्वेंटी थ्री का ऑप्शन ए, यानी कि हो जाएगा भोपाल। मध्य प्रदेश की राजधानी जो है भोपाल है, ठीक है। चलिए अगला सवाल है ट्वेंटी फोर में पंजाब की राजधानी है अमृतसर, पटियाला, चंडीगढ़, लुधियाना। करेक्ट आंसर हो जाएगा ट्वेंटी फोर का ऑप्शन सी, यानी कि हो जाएगा चंडीगढ़, ठीक है। क्या हो जाएगा? ट्वेंटी फोर का ऑप्शन हो जाएगा सी, यानी कि चंडीगढ़, ठीक है। चलिए अगला सवाल है ट्वेंटी फाइव में राजस्थान की राजधानी कहाँ है? आपके सामने चार ऑप्शन है चित्तौड़गढ़, भरतपुर, जोधपुर, जयपुर। करेक्ट आंसर हो जाएगा ट्वेंटी फाइव का ऑप्शन डी, यानी कि हो जाएगा जयपुर, ठीक है। राजस्थान की राजधानी जो है जयपुर है। जयपुर में कौन सा महल स्थित है आप कमेंट करके बताएंगे क्या? क्या हवा महल है क्या? थोड़ा सा कमेंट करके बताइएगा तो। चलिए।
अगला सवाल है ट्वेंटी सिक्स में सिक्किम की राजधानी गंगटोक, मंगन, गेजिंग, इनमें से कोई नहीं। करेक्ट आंसर हो जाएगा ट्वेंटी सिक्स का ऑप्शन ए, यानी कि हो जाएगा गंगटोक। ठीक है, चलिए अगला सवाल है ट्वेंटी सेवन में तमिलनाडु की राजधानी है कोयम्बतूर, कोयम्बटूर, देखिए कोयम्बटूर होता है या कोयम्बतूर होता है। उसके बाद तिरुने, तिरुनेलवेली, लवेली, Trichy, Chennai. Correct answer twenty seven का ऑप्शन डी चेन्नई हो जाएगा तमिलनाडु की राजधानी, ऑप्शन डी चेकआउट। चलिए चेकआउट किया सही है बिल्कुल, ट्वेंटी सेवन का ऑप्शन डी हो जाएगा भाई। ठीक है, अगला सवाल है यार, बोलते बोलते यार पता नहीं कब रेस्ट मिलेगा, हम भी सोचते हैं लाइफ में। उत्तर प्रदेश की राजधानी है मेरठ, लखनऊ, आगरा, कानपुर। ट्वेंटी एट का हो जाएगा ऑप्शन बी यानी कि लखनऊ। उत्तर प्रदेश की राजधानी जो है लखनऊ है। तो हम भी सोचते हैं यार कि कभी रेस्ट मिल जाए, बोलते बोलते मतलब गला सूख जाता है, फिर आवाज़ मतलब कि गड़बड़ होने लगता है, ये मतलब अक्सर होते रहता है मेरे को खास करके पता नहीं क्यों। चलिए अगला सवाल देखते हैं ट्वेंटी नाइन में पश्चिम बंगाल की राजधानी है। अभी गला इतना तेज़ दर्द कर रहा है कि लग रहा है वीडियो को पुश करके छोड़ दो। ट्वेंटी नाइन का हो जाएगा ऑप्शन ए यानी कि कोलकाता। ठीक है, पश्चिम बंगाल की राजधानी जो है कोलकाता है। तो जितने भी सवाल है सारे के सारे इंपॉर्टेंट है, रट लीजिएगा, याद कर लीजिएगा। यहाँ से आपके एग्जाम में मतलब कि सब लोग के एग्जाम में यहाँ से जरूर आएगा एक एक नंबर के, मतलब कि ये समझ लो कि एक एक नंबर आपको किसी भी हाल में आएगा आएगा आएगा, सौ परसेंट रियली है। और लाइव हमारा क्लास आठ बजे के अप्रॉक्सीमेटली में स्टार्ट हो जाएगा। Ashishtutorial 2.0 पे आप लोग जाके एक बार चेकआउट कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। Thank you so much, bye bye, take care, all the best.